Hey guys, welcome back to the video. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आज हम बात करेंगे टॉप फाइव बेस्ट स्मार्टफोन्स के बारे में अंडर रुपीज़ फिफ्टीन थाउजेंड। दोस्तों, यहाँ पर मैंने किसी भी पर्टिकुलर फीचर पर फोकस नहीं किया है क्योंकि इसमें आपको फोर जी डिवाइस भी मिलेगा और फाइव जी डिवाइसेस भी मिलेंगे। अभी भी ऐसे काफ़ी सारे यूजर्स हैं जो कि फोर जी को यूज कर सकते हैं, उनको फाइव जी से कोई मतलब नहीं है क्योंकि अभी भी अगर एरिया सही होगा तो फोर जी की स्पीड आपको ज़बरदस्त मिल जाएगी। एनीवे, अगर हाईलाइट फीचर्स की बात करूं तो यहाँ पर एट जी बी की big RAM, one twenty hertz AMOLED panel, one hundred eight megapixel camera, four K video recording और पावरफुल फाइव जी परफॉर्मेंस मिल जाएगा। तो गाइस, अगर आपको भी अंडर फिफ्टीन थाउजेंड के सेगमेंट में best value for money smartphone buy करना है तो बने रहिए इस वीडियो के साथ, ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगी। बट गाइस यार, आप एक छोटा सा काम कर सकते हो इस चैनल को सब्सक्राइब करके, क्योंकि ये एकदम फ्री है, सो प्लीज़ कर लीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहले स्मार्टफोन की बात करते हैं जो कि मेरी लिस्ट में आता है इन्फिनिक्स की तरफ से, इन्फिनिक्स नोट ट्वेल्व प्रो। और ये इस सेगमेंट का इकलौता स्मार्टफोन है जो कि एट जी बी की रैम और two fifty six G B storage के साथ आता है। इसके अलावा बाकी फीचर्स भी आपको टॉप नॉच मिलते हैं। दोस्तों, ये single variant eight G B plus two fifty six G B के साथ आता है और इस फोन में ऑफर किया गया है सिक्स पॉइंट सेवन इंच का full H D plus super AMOLED display with drop notch, sixty hertz के नॉर्मल रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। डिस्प्ले पर गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा। डिस्प्ले क्वालिटी डिसेंट दी गई है। रियर साइड में पॉलीकार्बोनेट का डिजाइन मिलता है विद ग्लॉसी फिनिश। इसमें ट्रिपल कैमरास दिए गए हैं। प्राइमरी लेंस 108 मेगापिक्सल का मिलता है, साथ में टू का डेप्थ और एक एआई लेंस मिलता है। इसमें 16 मेगापिक्सल की फ्रंट फेसिंग सेल्फी दी गई है। इसके रियर कैमरा से टू के थर्टी एफ पी एस पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। कैमरा क्वालिटी अच्छी खासी मिल जाएगी। इसमें परफॉर्मेंस दिया गया है मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी नाइन जो कि सिक्स एन एम पर बना हुआ है, काफ़ी पावर एफिशिएंट है। गेमिंग आप यहाँ से तगड़ी कर सकते हो। हालांकि फोर जी चिपसेट है। इसमें Android twelve out of the box मिलता है जो कि एक्स ओ एस टेन पॉइंट सिक्स पर बेस्ड है। यहाँ पर फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाएगी जो कि थर्टी थ्री वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बाकी इसमें ट्वेल्व स्टीरियो स्पीकर्स और थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक मिल जाएगा। दोस्तों, ये eight G B RAM plus two fifty six G B storage के साथ आता है जिसकी प्राइस है फोर्टीन ट्रिपल नाइन। सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये में डेफिनेटली इसको ग्रैब कर सकते हो। दोस्तों, नेक्स्ट स्मार्टफोन आता है वीवो की तरफ से वीवो टी वन फाइव जी। ये four G B plus one twenty eight G B base variant के साथ आता है और इसमें ऑफर किया गया है सिक्स पॉइंट फाइव एट इंच का full H D plus I P S display with drop notch. ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज के फास्ट रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है और इसमें again side mounted fingerprint sensor दिया गया है। डिस्प्ले क्वालिटी ठीक ठाक दी गई है। रियर साइड में पॉलीकार्बोनेट का डिजाइन मिलता है विद ग्लॉसी फिनिश और इसमें ट्रिपल कैमरास मिल जाएंगे। प्राइमरी लेंस 50 मेगापिक्सल का दिया गया है। बाकी टू टू मेगापिक्सल के फालतू के यूजलेस लेंसेस मिल जाएंगे। इसमें अल्ट्रा वाइड नहीं मिलता है।
फ्रंट साइड में 16 मेगापिक्सल की फ्रंट फेसिंग सेल्फी दी गई है। इसके रियर और फ्रंट दोनों ही कैमरा से फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो 30 एफपीएस पर। कैमरा क्वालिटी डिसेंट दी गई है। इसमें परफॉर्मेंस मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 जो कि 6 एन एम पर बना हुआ है। पावर एफिशिएंट है, गेमिंग आपको तगड़ी कराता है स्पेशली बजट सेगमेंट में। इसमें Android 12 out of the box दिया गया है जो कि फनटच ओएस पर बेस्ड है। यहाँ पर 5000 एम एच की बैटरी मिल जाएगी जो कि 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बाकी इसमें 3.5 एम एम का जैक और सिंगल स्पीकर दिया गया है। दोस्तों ये four G B RAM plus one twenty eight G B storage के साथ आता है, जिसकी प्राइस है 15,990। बट अगर आप लोग बैंक ऑफर अप्लाई करते हो तो इस फोन को ईजिली 15,000 के नीचे डेफिनेटली ग्रैब कर पाओगे। दोस्तों नेक्स्ट स्मार्टफोन आता है मोटोरोला की तरफ से मोटो जी सेवेंटी टू। अगर आप लोग यहाँ पर 5G के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो तो मेरा यकीन मानो ये one of the best smartphone है इस सेगमेंट का। Six G B plus one twenty eight G B base variant के साथ आता है और इसमें ऑफर किया गया है 6.55 इंच का full H D plus P OLED display with centre punch hole, one twenty hertz के फास्ट रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। इसमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर और ये 10 बिट का पैनल है। Display quality one of the best मिलती है। रियर साइड में पॉलीकार्बोनेट का डिजाइन दिया गया है विद मैट फिनिश। इसमें ट्रिपल कैमरास दिए गए हैं। प्राइमरी लेंस 108 मेगापिक्सल का मिलता है, वो भी एच एम सिक्स सेंसर के साथ। साथ में 8 का अल्ट्रा वाइड और 2 का माइक्रो लेंस दिया गया है। फ्रंट साइड में 16 मेगापिक्सल की फ्रंट फेसिंग सेल्फी मिल जाती है। इसके रियर कैमरा से 2K वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो 30 एफ पी एस पर। कैमरा क्वालिटी अच्छी खासी मिल जाएगी। इसमें परफॉर्मेंस दिया गया है मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी नाइन जो कि अगेन सिक्स एन एम पर बना हुआ है। हालांकि ये भी फोर जी चिपसेट है, बट नो डाउट इस सेगमेंट में गेमिंग आप यहाँ से तगड़ी कर सकते हो। इसमें Android 12 out of the box दिया गया है जो कि प्योर स्टॉक एंड्रॉयड पर बेस्ड है। यहाँ पर 5000 एम एच की बैटरी मिल जाती है जो कि 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बाकी इसमें थिंक शील्ड की प्रोटेक्शन जो कि हार्डवेयर बेस्ड है, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स और 3.5 एम एम जैक मिल जाता है। दोस्तों ये six G B RAM plus one twenty eight G B storage के साथ आता है, जिसकी प्राइस है फोर्टीन ट्रिपल नाइन, पंद्रह हज़ार रुपये में डेफिनेटली इसको चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों नेक्स्ट स्मार्टफोन आता है सैमसंग की तरफ से Samsung Galaxy F23 5G। ये one of the best camera centric smartphone है, साथ ही साथ परफॉर्मेंस भी टॉप नॉच मिलती है। Four G B plus one twenty eight G B base variant से आता है और इसमें दिया गया है 6.6 इंच का full H D plus T F T display with drop notch, one twenty hertz के फास्ट रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। डिस्प्ले पर गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। डिस्प्ले क्वालिटी डिसेंट दी गई है। रियर साइड में पॉलीकार्बोनेट का डिजाइन मिलता है विद ग्लॉसी फिनिश। इसमें ट्रिपल कैमरास दिए गए हैं। प्राइमरी लेंस 50 मेगापिक्सल का मिलेगा, साथ में 8 का अल्ट्रा वाइड और 2 का माइक्रो लेंस दिया गया है। फ्रंट साइड में 8 मेगापिक्सल की फ्रंट फेसिंग सेल्फी दी गई है। इसके रियर कैमरा से 4K 30 FPS पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। नो डाउट ये आपको बेस्ट कैमरा एक्सपीरियंस देगा, आपको निराश नहीं करेगा। इसमें परफॉर्मेंस दिया गया है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 750G, जो कि 5G है, ऑलरेडी 8 nm पर बना हुआ है। हालांकि पावर एफिशिएंट तो नहीं है, बट गेमिंग आप यहाँ से अच्छी खासी कर पाओगे। ये स्नैपड्रैगन 695 के लगभग बराबर है। इसमें वन UI 4.1 दिया गया है बेस्ड ऑन एंड्रॉइड 12। यहाँ पर 5000 mAh की बैटरी मिल जाती है, जो कि 25 वोट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बाकी यहाँ पर 3.5 mm का जैक और सिंगल स्पीकर मिल जाएगा। दोस्तों ये four G B RAM plus one twenty eight G B storage के साथ आता है, जिसकी प्राइस है 13999। सिर्फ चौदह हज़ार रुपये में डेफिनेटली इसकी तरफ जा सकते हो। दोस्तों फाइनली नेक्स्ट और लास्ट स्मार्टफोन आता है पोको की तरफ से, Poco X4 Pro 5G। ये all time most selling smartphone है और one of the best specs के साथ आता है, डिजाइन भी अच्छा मिल जाता है। दोस्तों ये six G B plus sixty four G B base variant से आता है और इसमें ऑफर किया गया है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच का full H D plus super AMOLED display with centre punch hole, one twenty hertz के फास्ट रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। डिस्प्ले पर गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन और साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। डिस्प्ले क्वालिटी टॉप नॉच दी गई है। रियर साइड में ग्लास मिलता है विद कॉइनिंग गोरिल्ला ग्लास 5, जो कि ग्लॉसी फिनिश के साथ आता है और ये बॉक्सी टाइप डिजाइन के साथ आता है। इसमें ट्रिपल कैमरास दिए गए हैं, प्राइमरी लेंस 64 मेगापिक्सल का मिलता है, साथ में 8 का अल्ट्रा वाइड और 2 का माइक्रो लेंस दिया गया है। फ्रंट साइड में 16 मेगापिक्सल की फ्रंट फेसिंग सेल्फी दी गई है। इसके रियर और फ्रंट दोनों ही कैमरा से thousand eighty P thirty F P S पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। कैमरा क्वालिटी बेस्ट मिल जाती है। इसमें परफॉर्मेंस दिया गया है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695। इसमें Android 11 out of the box मिलता है, जो कि MIUI 13 पर बेस्ड है। यहाँ पर 5000 mAh की बैटरी मिल जाएगी, जो कि 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बाकी इसमें 3.5 mm का जैक, आईआर ब्लास्टर और डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं। दोस्तों ये six G B RAM plus sixty four G B storage के साथ आता है, जिसकी प्राइस है फिलहाल 14999, बट इसके six G B plus one twenty eight G B variant को आप सिर्फ साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये में डेफिनेटली बाय कर पाओगे। तो वैसे ये थे best phones under 15 के। होप करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।